नमस्कार साथियों, तो चलिए आज के दैनिक जागरण में क्या खास खबरें हैं उन्हें हम लोग एक एक करके देख लेते हैं। और याद रखिए, दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण है तो इसमें आप लोगों को महत्वपूर्ण खबरें ही देखने को मिलेंगी। ये आप देखिए, देश कह रहा है भ्रष्टाचार वंशवाद भारत छोड़ो, ये कौन कह रहे हैं? हमारे प्रधानमंत्री मोदी साहब कह रहे हैं। 508 रेलवे स्टेशनों के पुनर्विकास की आधारशिला रखते हुए पीएम ने विपक्ष पर साधा निशाना। पीएम ने विपक्षी दलों पर नकारात्मक राजनीति करने का आरोप भी लगाया। कहा, हम नहीं देखते कि राज्य में किसकी सरकार है, उसके का वोट बैंक है। और सरकार ने यह धारणा बदली है कि टैक्स भ्रष्टाचार में चला जाता है। कितने स्टेशनों का विकास पुनर्विकास हुआ है? तो उत्तर प्रदेश में 55, राजस्थान में 55, बिहार में 9, बंगाल में 37, मध्य प्रदेश में 34, उड़ीसा में 25, पंजाब में 22, झारखंड में 20, हरियाणा में 15 और जम्मू कश्मीर में 3 आपको देखने को मिलेगा। और स्टेशन पुनर्विकास के नाम पर रेल किराए में बढ़ोतरी नहीं होगी, ये कौन कह रहे हैं? रेल मंत्री साहब कह रहे हैं। मणिपुर में अर्धसैनिक बलों की 10 और कंपनियां तैनात की गई हैं। ये आप सभी जानते हैं कि मणिपुर में जो जातीय हिंसा फैली हुई है, देखिए हमारा प्यारा भारत है और ये आपको मणिपुर देखने को मिलेगा। इम्फाल इसकी राजधानी, इसकी सीमा नागालैंड, असम, मिजोरम से लगती है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा इसकी म्यांमार से लगती है। किससे लगती है? म्यांमार से लगती है। और आप देखेंगे कि 1949 में इसे भारत में शामिल किया गया था। 1956 में केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था। 1972 में आप देखें राज्य का दर्जा दिया गया था, पूर्ण राज्य का। और अनुसुईया उइके यहाँ के राज्यपाल हैं, एन बीरेन सिंह यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। विधानसभा में 60 सीटें हैं, राज्यसभा में 1 सीट है, लोकसभा में 2 सीटें हैं। 22,327 वर्ग किलोमीटर में आपका मणिपुर फैला हुआ है। पाकिस्तान में ट्रेन दुर्घटना में 30 की मौत, 80 लोग घायल हुए हैं। ये सिंध प्रांत में आप देखते हैं कि पाकिस्तान की बात हो रही है। ये आप देखिए पड़ोसी पाकिस्तान है, लद्दाख, जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, 5 राज्यों की सीमा लगती है। और 1947 तक हमारा ही हिस्सा हुआ करता था ये। एक ज्ञानवापी परिषद में गुम्बद के नीचे मंदिर जैसे शिखर मिलने की बात हो रही है और जिस हाल में नमाज होती है उसमें मंदिरों में दिखने वाले 20 से अधिक ताके मिले हैं। और मुख्य गुम्बद के नीचे शंकुकार शिखरनुमा ढांचा बनी बनी है फूल पत्ती की आकृतियां। ये आप सभी जानते हैं कि कहाँ की बात हो रही है। बनारस में जो ज्ञानवापी मस्जिद देखते हैं ना, उसी की बात। वो कहते हैं कि इससे भगवान के मंदिर को तोड़कर ये बनाया गया था, ठीक है, तो उन्हीं की सबकी बात हो रही है।
आम लोगों के लिए हवाई यात्रा किफायती होगी। समिति ने हवाई अड्डे पर अड्डों पर बेवजह गोल्ड प्लेटिंग से बचने की सिफारिश की। कहा अन्य बाहरी सेवाओं की को यात्री सेवा जितना महत्व नहीं दिया जा सकता है। असम में बहु विवाह पर लगेगा प्रतिबंध। ये आप देखते हैं कि कौन कह रहा है। मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा ने कहा है कि असम में बहु विवाह पर प्रतिबंध लगेगा। इसके लिए सरकार एक विधेयक लाएगी और राज्य में बहु विवाह पर प्रतिबंध लगाने की संभावना तलाशने की गठित विशेषज्ञ समिति ने रविवार को अपनी रिपोर्ट सौंपी है। एक काहे की बात हो रही है, पता है आपको? एक से ज्यादा शादी की बात हो रही, बहु विवाह की। ये असम, ये है दिसपुर इसकी राजधानी, इसकी सीमा आप देख पश्चिम बंगाल, मेघालय, त्रिपुरा। ये आप देखेंगे कि त्रिपुरा के बाद आप लोग मिजोरम आ जाइए, मणिपुर आ जाइए, नागालैंड आ जाइए और अरुणाचल प्रदेश आ जाइए। अंतर्राष्ट्रीय सीमा देखें तो भूटान हो गया और बांग्लादेश से लगती है। यहाँ आप देखते हैं कि इसे राज्य कब मनाया गया था? 26 जनवरी उन्नीस सौ उन्नीस सौ पचास में, ठीक है। और आप देखिए 21 जनवरी 1972 में इससे अलग करके कई राज्य बने थे। और इस यहाँ के गुलाब चंद कटारिया वर्तमान में राज्यपाल हैं, मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा हैं। विधानसभा में 126 सीटें हैं, राज्यसभा में 7 सीटें हैं, लोकसभा में 14 सीटें हैं। अठहत्तर हजार चार सौ अड़तीस वर्ग किलोमीटर में आपका फैला हुआ है असम, ठीक है। पंजाब में 44 किलो हीरोइन हथियारों के साथ 4 गिरफ्तार हुए हैं। ये आप देखिए पाकिस्तान से लगा हुआ है, यहाँ अवैध तस्करी होती रहती है। नियोक्ता ने गलत व्यवहार किया तो करेंगे मदद। ये Musk internet play, media platform X पूर्व में जैसे ट्विटर कह, ट्विटर कहते थे कि इसके मालिक एलन मस्क ने कहा है कि प्लेटफॉर्म पर कुछ भी पोस्ट करने या लिंक करने से अगर कोई नियुक्त, नियुक्त कर्मचारी से गलत व्यवहार करता है तो उसका प्लेटफॉर्म लोगों की तरफ से मुकदमा करेगा, कानूनी बिलों का भुगतान भी करेगा। चलिए, केंद्रीय कर्मियों के लिए 3% बढ़ सकता है महंगाई भत्ता, 42% से बढ़कर 45% हो जाएगा महंगाई भत्ता। महंगाई भत्ते में वृद्धि 1 जुलाई 2023 से प्रभावी होने की बात हो रही है। दिल्ली की सेवाओं से जुड़े विधेयक पर आज लग सकती है संसद में मुहर। आपने राज्यसभा सांसदों को व्हिप जारी किया है कि सभी को उपस्थित होना है और आप देखते हैं कि वहां वोटिंग करना है, उसी की बात हो रही है। और ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि जो आप देखिए सेवाओं में स्थानांतरण की बात कर लीजिए, नियुक्तियों की बात कर लीजिए, उसी पर जो अध्यादेश आया था ना, उसी को आप देखते हैं कि अब राज्यसभा में पेश करना है तो उसी पर आप देखते बात हो रही है, लोकसभा में पेश हो गया है। ये आपकी राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली से जुड़ी खबरें हैं। एक तो आप देखते हैं कि दिल्ली है केंद्र शासित प्रदेश, तो आप देखते हैं कि केंद्र सरकार क्या करती है, वहां शक्तियां ज़्यादा राज्य सरकार को देती नहीं है और इसीलिए आप देखते हैं कि दोनों में टकराव बना रहता है।
जीर्णोद्धार के बाद जनता को समर्पित हुआ एक सौ सतासी वर्ष पुराना सेंट जेम्स चर्च। सहकारिता आंदोलन में आधुनिकता, पारदर्शिता और जवाबदेही जरूरी है, ये हमारे होम मिनिस्टर साहब कह रहे हैं। और चर्चा नहीं तो संविधान के प्रति गैर जवाबदेह लोगों का कब्जा, ये आप देखिए हमारे उपराष्ट्रपति जब जगदीप शाह धनखड़ कह रहे हैं। केंद्रीय पुलिस बलों में महिलाओं की नियुक्ति बढ़ाने पर जोर दिया जा रहा है। संसदीय समिति में समिति में कहा कि महिला प्रतिनिधित्व बस तीन दशमलव छिहत्तर प्रतिशत है। एक सौ इकतीसवीं रिपोर्टों में किन्नरों को भी आरक्षण देने की सिफारिश की जा रही है। और आप देखिए आधी महिलाओं की आबादी है लगभग, और आप सोचिए क्या होता है तीन दशमलव छिहत्तर परसेंट में, तो उनकी भागीदारी कम है ना, तो उसी को बात हो रही है। विश्वविद्यालयों में एस सी एस टी छात्रों से भेदभाव रोकने के लिए समिति गठित की गई। यूजीसी छात्रों से संबंधित अपने नियमों में बदलाव करने को तैयार है। सुप्रीम कोर्ट ने भी छात्रों से भेदभाव को संवेदनशील मुद्दा बताया। 2015 में आयोग ने समानता को बढ़ावा देने के लिए बनाए थे नियम। अच्छी बात है। Digital personal data protection bill पर लोकसभा में आज करेगी विचार। IT मंत्री अश्विनी वैष्णव ने 3 अगस्त को किया था सदन में पेश। विपक्षी सदस्यों ने बिल को पेश कर किए जाने का किया था कड़ा विरोध। अब आप देखते हैं कि सरकार कोई भी काम ला रही, कोई भी विधेयक लाए, विपक्ष तो विरोध करेगा ही। शिक्षित महिलाएँ अर्थव्यवस्था और समाज में दे सकती हैं बड़ा योगदान, हमारी राष्ट्रपति मुर्मू कह रही हैं, देश की राष्ट्रपति साहिबा। मद्रास विश्वविद्यालय की दीक्षा समारोह को राष्ट्रपति ने संबोधित किया। कह, कहा कि छह, छह पूर्व राष्ट्रपति इस विश्वविद्यालय के विद्यार्थी रहे हैं। बिहार में जाति आधारित गणना पर सुप्रीम, सुप्रीम कोर्ट में आज सुनवाई है। जातियों की गणना की बात हो रही है, ठीक है। मासिक धर्म स्वच्छता नीति तैयार कर रहा है केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय। इसका उद्देश्य महिलाओं के लिए सुरक्षित और स्वच्छ मासिक धर्म उत्पादों, उत्पादों तक पहुँच सुनिश्चित करना है। महिलाओं की विविध आवश्यकताओं को व्यापक रूप से पूरा करने के लिए और अधिक प्रयासों की जरूरत की बात हो रही है। और आप देखिए इससे बहुत सारी बीमारियाँ भी जन्म लेती हैं अगर स्वच्छता ना रखी जाए, तो उसी को लेकर बात हो रही है। साहिबानो मामले में सोनिया ने राजीव के फैसले का किया था विरोध। ये देश की सत्रह अग्रणी महिला राजनेताओं पर प्रकाशित पुस्तक सीद सीद लीडर में दिलचस्प किस्सों की दास्ता 2019 में सुषमा स्वराज ने सुषमा स्वराज नई कैबिनेट में बुलावे के इंतजार में बार-बार चेक कर रही थी मोबाइल नेटवर्क। ये आप लोग देखिए, मुस्लिम महिलाओं के तलाक से जुड़े सुप्रीम कोर्ट के फैसले को पलटने के लिए राजीव गांधी सरकार ने लाए गए कानून का सोनिया गांधी ने विरोध किया था, तो उसी की बात हो रही है, आप लोगों को मालूम होना चाहिए इसमें।
ये आप देखिए, उस समय के पीएम राजीव गांधी ने मुस्लिम महिला तलाक संरक्षण अधिनियम 1986 पर सोनिया से चर्चा की तो उन्होंने इसका विरोध किया। इस पर उठ रहे सवालों के बीच ऐसी राय से राजीव परेशान थे और कहा था कि कोई भी आधुनिक मुस्लिम व्यक्ति उन्हें वोट नहीं देगा। ये बात अलग है कि अल्पसंख्यकों को आश्वस्त करने के लिए हम एक धर्मनिरपेक्ष देश हैं और विभिन्न समुदायों के व्यक्तिगत कानूनों का सम्मान करते हैं, यह कानून लाया गया है। तो उसी की बात हो रही है। इस साहेबानों का मामला ये था कि इनके पति ने उन्हें तलाक दे दिया था और इनके पति का तर्क, तर्क था कि मुस्लिम पर्सनल लॉ के तहत और उसने दूसरी शादी की है, पहली पत्नी को गुजारा भत्ता देना उसके लिए अनिवार्य नहीं है। 1985 में सुप्रीम कोर्ट ने मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के आदेश को सही करार देते हुए शाह बानो के पक्ष में फैसला किया था, इसी को पलट दिया था राजीव गांधी ने। तो उसी की बात होती है। ये आप सभी जानते हैं कि राजनीति की खबरें हैं और आप सभी जानते हैं कि एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप चलता रहता है, कांग्रेस हो चाहे कोई भी हो। अगर हम लोग इलेक्शन की बात करें ना, चाहे वो विधानसभा के हों, लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, इन सब के चुनाव कौन करवाता है, कौन देखभाल करता है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग, एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है और 25 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे। जेएफएफ के आखिरी दिन पहुंचे, पहुंचे सनी देओल से ने बांधा समाई, आप देखते हैं। अमेरिका के संग्रहालय में सुरक्षित है ज्ञानवापी का सच। लॉस एंजल्स के गेटी म्यूजियम में ब्रिटिश फोटोग्राफर सैमुअल वॉन के 150 से अधिक चित्र। एक बात और आप लोगों को बता दूं, हमारे देश में कहते हैं कि 3000 से ज़्यादा स्थल हैं जहां हिंदू मुस्लिमों के बीच आप देखते हैं कि विवाद बना हुआ है और उसी में आप देखते हैं कि बौद्ध धर्म भी आ जाता है। इसीलिए आप देखते हैं कि धार्मिक स्थल कानून लाया गया था, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट। उसमें कहा गया था कि 15 अगस्त 1947 के पहले जो कुछ भी हुआ हो, किसी के भी धर्म धार्मिक स्थल तोड़े गए हो, उन्हें भूलना पड़ेगा। और 15 अगस्त को जहां मंदिर है वहां हमेशा मंदिर रहेगा, जहां मस्जिद है वहां हमेशा मस्जिद रहेगी। किसी भी धार्मिक स्थल में कोई परिवर्तन नहीं किया जाएगा। लेकिन आप सभी जानते हैं कि इस कानून को ही चुनौती दी गई है, तो अब वो भी परेशानी है। बाकी आप देखते हैं कि क्या होता है, अगर कोई सुप्रीम कोर्ट का फैसला आता है या आप देखते हैं कि आपके उसका फैसला आता है, सरकार कुछ फैसला लेती है तो वो ध्यान देंगे, ठीक है। मध्य प्रदेश सरकार बनाएगी संत रविदास मंदिर, पीएम रखेंगे आधारशिला। और एक आप लोगों को एक और बात बता दो, मध्य प्रदेश के सागर जिले की बात हो रही है, उसमें बनेगा।
बड़तूमा में बनेगा। और इस साल है चुनाव मध्य प्रदेश में। भोपाल इसकी राजधानी है। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में इसे राज्य बनाया गया था। इसकी सीमा आप देखिए उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ से लगती है। विधानसभा में 230 सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में उनतीस सीटें हैं। शिवराज सिंह चौहान यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। ये आईडी लर्निंग से आदिवासी बहुल गांव में ज्ञान बांट रही अनूठी पाठशाला। प्रयागराज में एक अध्यापक का नवाचार, शिक्षा में रुचि के साथ उपस्थिति भी बढ़ी हुई है। अच्छी बात है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति में केंद्र सरकार का विशेष ध्यान प्राथमिक शिक्षा को रुचिकर और सहज बनाने पर है, ताकि बच्चे खेल खेल में लगन से पढ़ें और सीखें भी। और मैं आप लोगों से ये भी कहता हूँ कि अगर कोई टीचर अच्छा पहल करना चाहे तो बच्चे पढ़ सकते हैं, वरना सरकारी स्कूलों की क्या हालत है आप सभी जानते हैं। और बच्चों के स्कूल सरकारी स्कूल में नहीं भेजना चाहते हैं। सरकारी स्कूल और सरकारी अस्पताल बुरी हाल में है। सब एक समय था जब भारत की जीडीपी में कृषि मुख्य घटक थी। धीरे धीरे हमने सर्विस सेक्टर में प्रगति की और जीडीपी में उसका योगदान बढ़ा। बद, बदलते परिवेश में मैन्युफैक्चरिंग की जीडीपी में हिस्सेदारी बढ़ाने की आवश्यकता स्पष्ट रूप से देखी जा रही है। चीन की चुनौतियों का सामना करना है तो हमें मैन्युफैक्चरिंग का हब बनकर सामने आना ही होगा। इस दिशा में महत्वपूर्ण कड़ी है इलेक्ट्रॉनिक्स। इसी आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए 2020 में इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग को लेकर प्रोडक्शन लिंक्ड इनिशिएटिव की घोषणा की गई थी। परिणाम यह रहा कि कभी पूरी तरह आयात पर निर्भर रहने वाला भारत में सालाना 28 करोड़ यूनिट मोबाइल फोन का निर्माण होने लगा है। तीन तीन साल में इलेक्ट्रॉनिक्स के निर्यात में भी हमने बड़ी तरक्की की। हम एक इलेक्ट्रॉनिक्स इकोनॉमी बनने की राह पर एक तरह से आप देखिए बढ़ चुके हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स सप्लाई सप्लाई में चैन में भारत चैन में भारत भरोसेमंद सप्लाई बनकर आया है। लाखों रोजगार सृजित हो रहे हैं। सबसे बड़ी बात है कि भारत में इलेक्ट्रॉनिक्स डिप्लोमेसी की मदद से अपने विरोधी विरोधी देशों को अलग थलग करने में सफल दिख रहा है, जिससे दुनिया में भारत का कदम बढ़ रहा है। ये आप देखिए मैन्युफैक्चरिंग की दिशा में बढ़ने के लिए यह अनमोल समय भी कहा जा रहा है। पचपन, पंद्रह दशमलव छियासठ अरब डॉलर का इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम निर्यात था 2021-22 में। तेईस दशमलव संतावन अरब डॉलर रहा निर्यात वित्त वर्ष 2022-23 में। निर्यात का मतलब होता है आप कुछ बेच रहे हैं, आयात का मतलब होता है कुछ खरीद रहे हैं। सौ अरब डॉलर को पार कर गया इलेक्ट्रॉनिक्स वस्तुओं का उत्पादन। 2000 से अधिक मोबाइल निर्माता कंपनियां हैं देश में। इस समय 2014 में यह संख्या मात्र दो थी। 25 लाख मोबाइल फोन का निर्यात कर रहा है भारत प्रति माह। पचासी करोड़ से अधिक लोगों के पास इंटरनेट है। सैंतालीस परसेंट की वृद्धि हुई है चालू वित्त वर्ष की पहली तिमाही में इलेक्ट्रॉनिक्स निर्यात में। एक तो आप देखते हैं कि आपसे कहता हूं मैं कि जीडीपी इस तरह के जो शब्द हैं, क्योंकि इनसे क्वेश्चंस पूछ लेता है, मालूम भी होना चाहिए आपको, तो एनसीईआरटी जरूर पढ़िए इकोनॉमी के लिए आप लोग। देखिए इसे आप लोग जिसे सकल घरेलू उत्पाद भी कहते हैं, यह किसी भी देश में एक निश्चित अवधि के दौरान उत्पादित हुई सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का मूल मौद्रिक होता है। आमतौर पर आप देखिए किसी देश की जीडीपी को मापने के लिए एक वर्ष की अवधि का प्रयोग किया जाता है इसे, ठीक है।
ये सेमीकंडक्टर डिप्लोमेसी भारत बढ़ेगा, भारत का कदम इसमें। दुनिया के चुनिंदा देशों में सेमीकंडक्टर का निर्माण होता है। नैनो चिप की टेक्नोलॉजी को अमे, तो को अमेरिका, दक्षिण कोरिया जैसी गिनती के देशों के पास ही है। ये देश भारत को भरोसेमंद पार्टनर के रूप में देखते हैं, जिसका जिक्र अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अमेरिका दौरे के दौरान कर चुके हैं। भारत में चिप निर्माण शुरू होने से भारत में चिप का आयात तो धीरे धीरे बंद होगा और कई अन्य देश चिप के लिए भारत पर निर्भर होंगे। भारत को चीन प्लस वन सप्लाई के रूप में दुनिया देख रही है, ताकि चिप से लेकर आप देखिए अन्य इलेक्ट्रॉनिक्स वस्तुओं के लिए पूरी दुनिया पूरी तरह से चीन पर निर्भर नहीं रहे। इस मौके को भुनाने के लिए भारत को कोई कसर नहीं छोड़ना चाहिए। तभी प्रधानमंत्री मोदी ने अहमदाबाद में सेमी का सेमी का सेमिकॉन इंडिया में कहा है कि यही समय है कि समय सही समय है देश के लिए है, दुनिया के लिए भी। चलिए, एक सौ अंठावन अरब डॉलर की रही इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पादों की खपत वित्त वर्ष 2022-23 में। एक सौ अंठावन अरब डॉलर का आयात करना पड़ता है देश में को अगर इलेक्ट्रॉनिक्स निर्माण में तेजी नहीं आती। चार दशमलव तेरह अरब डॉलर विदेशी निवेश आया अप्रैल दो हज़ार दो सन दो हज़ार से मार्च 2023 के बीच। सात हज़ार तीन सौ पच्चीस करोड़ का पीएलआई IT hardware के लिए। सतहत्तर अरब डॉलर के इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पादों का किया गया है आयात पिछले वर्ष पिछले वित्त में। ग्यारह परसेंट की दर से इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पादों की खपत बढ़ी है दो हज़ार सोलह सत्रह से दो हज़ार बाईस तेईस के बीच। आप देखिए चालीस दशमलव आप देखिए चालीस हज़ार नौ सौ इक्यावन करोड़ का पीएलआई के बड़े स्तर पर इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग की बात हो रही है। एक सौ दस अरब डॉलर से अधिक का हो वैश्विक स्तर पर तीन चार वर्षों में ये सेमीकंडक्टर का कारोबार। चलिए अच्छी बात है, ये तो कहा जा रहा है बस शुरुआत भी है। कूनो नेशनल पार्क के चीते नहीं होंगे, सिर्फ नए चीते ही जाएंगे नई जगह। ये आप देखते हैं कि मध्य प्रदेश में कूनो नेशनल पार्क देखते हैं ना, वहाँ से जो आप देखते हैं कि अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका और नामीबिया से लाए गए थे, उन्हीं की बात हो रही है। ये आपका संपादकीय पाठ है, इसे भी पढ़ लिया करिएगा। ये प्रीलिम्स में, मुख्य परीक्षा में, आपको इंटरव्यू में हर जगह मदद पहुंचाते हैं, आपको एक सामान्य जानकारी मिलती है। शोध और विकास की नई यात्रा, ये आप देखिए शोध एवं विकास और नवाचार में निवेश किसी भी राष्ट्र की सतत वृद्धि एवं समग्र समृद्धि के लिए अति आवश्यक है। नरेंद्र मोदी सरकार इस आवश्यकता को भली भांति समझती है, इसलिए सरकार ने विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के लिए बजटीय आवंटन बढ़ाने, स्टार्टअप्स या फिर नव उद्यमों के लिए अनुकूल परिवेश बनाने और अक्षय ऊर्जा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि एआई और स्वास्थ्य जैसे क्षेत्रों में शोध को प्रोत्साहन देने की दिशा में कदम बढ़ा बढ़ाए हैं। सरकार नवाचार की संस्कृति को आगे बढ़ाने की में सक्रियता से जुटी है। विभिन्न सरकारी नीतियों और पहल शोध एवं विकास का सतत वृद्धि एवं सामाजिक आर्थिक विकास की दृष्टि से लाभ उठाने की प्रतिबद्धता को दर्शाती है, जिससे भारत को तकनीक की एवं नवाचार के मोर्चे पर आप देखते हैं भविष्य की एक महाशक्ति के रूप में स्थापित किया जा सके। अनुसंधान नेशनल रिसर्च फाउंडेशन बिल 2023 इसी प्रतिबद्धता का अगला पड़ाव है। इस विधेयक को गत 4 अगस्त को लोकसभा में प्रस्तुत किया गया। संसद के दोनों सदनों से पारित होने के उपरांत इसमें इसे नेशनल नेशनल रिसर्च फाउंडेशन की स्थापना संभव होगी। और एनआरएफ भारत में शोध अनुसंधान एवं आप देखते हैं विकास से जुड़े ढांचे में व्यापक रूप से महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। एनआरएफ पर बड़े दायित्वों का दामो दारोमदार है। सर्वप्रथम तो इसी ऐसे भारत के तत्कालीन मध्यम अवधि और दीर्घकालिक शोध लक्ष्यों की रूपरेखा तैयार करनी है और इस क्रम में, इस उपक्रम में यह अकादमिक एवं शोध संस्थाओं में शोध अनुसंधान के बीजारोपण से लेकर उन्हें विकसित करने के लिए आप देखिए सभी आवश्यक सुविधाएं प्रदान करेगा। इस प्रयोजन में विशेष रूप से कॉलेज एवं विश्वविद्यालयों में शोध अनुसंधान विकास के प्रारंभिक चरणों पर ध्यान दिया जाएगा और इनमें कई प्रकार की सुविधाएं शामिल होंगी, जैसे सुपात्र अभ्यर्थियों की शोध समीक्षाओं के लिए आवश्यक संसाधनों का आवंटन और ऐसे शोध ढांचे की स्थापना जो वैज्ञानिक उद्देश्यों की पूर्ति में सहायक बने सके। राष्ट्रीय प्राथमिकता, उभरते मोर्चों और रणनीतिक शोध पर भी एनआरएफ तन्मयता से काम करेगा। राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय महत्व के प्रमुख क्षेत्रों में भारत की भूमिका एवं सक्रियता को विस्तार देने के साथ ही शोध को पूंजी आधारित तकनीकों में रूपांतरित करने का कार्य भी इसके दायरे में है। तत्कालीन स्तर, तत्कालिक स्तर पर आप देखा जाए तो एनआरएफ देश का शोध अनुसंधान क्षमताओं को आप देखिए त्वरित रूप से बढ़ाने के साथ ही शोधार्थियों को उनकी परियोजना परियोजनाओं को लेकर अपेक्षित संसाधन प्रदान करने और अधिक से अधिक कॉलेज एवं विश्वविद्यालयों को शोध गतिविधियों का गढ़ बनाने का निमित्त बनेगा। यह विज्ञानियों, शोध कर शोधार्थियों, नवप्रवर्तकों की एक पूरी नई पीढ़ी तैयार करने में आप देखिए मददगार होगा, जो देश को स्वास्थ्य एवं प्रौद्योगिकी सहित तमाम क्षेत्रों में बुलंद बुलंदी पर ले जाएगी। और दीर्घकालिक स्तर पर आप देखिए एनआरएफ भारत के इनोवेशन इकोसिस्टम की दिशा में को बड़े सकारात्मक सकारात्मक स्तर पर बदल सकता है, जब सामाजिक एवं विकास संबंधी चुनौतियों के लिए राष्ट्रीय स्तर पर समन्वयकारी कार्यक्रम वैज्ञानिक एवं व्यवहारिक समाधान तलाशने में सफल होंगे और वैज्ञानिक शोध पर व्यय का निरंतर विश्लेषण होगा, तो इससे भारत एवं विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी नेतृत्व के स्तर पर ऊंची छलांग लगा सकता है। निजी एवं आप देखिए सार्वजनिक निवेश को भी इससे प्रोत्साहन मिलेगा, जो देश में नवाचार एवं आर्थिक वृद्धि के चक्र को स्वयं गतिशील बना सकता है। एनआरएफ को दिए जा रहे महत्व का अनुमान इसी से लगाया जा सकता है कि इसकी कमान किसी और के पास नहीं है, बल्कि सीधे प्रधानमंत्री के हाथ में होगी। विज्ञान एवं आप देखिए प्रौद्योगिकी मंत्री और शिक्षा मंत्री इसके संचालक बोर्ड के दो उपाध्यक्ष होंगे। अपने नवाचार इकोसिस्टम को और बेहतर बनाने के लिए भारत को कई अन्य कदम उठाने की भी आवश्यकता है, जैसे हमारी शिक्षा नीति, शोध एवं नवाचार की संस्कृति को विकसित करने पर केंद्रित होनी चाहिए। प्रतिभा पलायन को रोकने के लिए आप देखिए हमें शोधार्थियों को पर्याप्त आधार विकल्प प्रदान करने होंगे। शोध गतिविधियों के लिए एक सहज परिवेश बनाना होगा। अच्छी बात यही है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति बिल्कुल यही कह रही है, बस शिक्षा मंत्रालय को उसकी कार्यान्वयन की गति बढ़ानी होगी। शोध गतिविधियों के लिए त्वरित वित्तीय संसाधन उपलब्ध कराना भी अत्यंत अत्यंत आवश्यक है। इसका अर्थ यही है कि उद्यमियों के पास पर्याप्त वित्तीय विकल्प हो ताकि वे टिकाऊ उद्यमी उद्यम स्थापित कर सके। इसमें तेल अवीव जैसे उदाहरणों से सीख ली जा सकती है, जिसमें आप देखिए जिसमें सरकारी मदद के साथ ही वेंचर कैपिटल यानी कि जोखिम पूर्व पूंजी का ही भी समावेश हो। और इसे आसानी से समझा समझाएं तो यही कि एनआरएफ के जरिए सरकार अपनी भूमिका निभा रही है। तो इसमें आप देखिए निजी क्षेत्र को भी अपना दायित्व निभाने के लिए आगे बढ़ाना आगे आना चाहिए। नवाचार इकोसिस्टम से जुड़े सभी अंशभागियों के बीच समन्वय की संस्कृति को विकसित करना भी आवश्यक है। इसमें आप देखिए जर्मनी के स्टार्टअप कॉरपोरेट समन्वय से सीखा जा सकता है, जिसके माध्यम से विभिन्न क्षेत्रों में नवाचार को प्रोत्साहन मिला है। भारत सरकार ने आर्थिक वृद्धि में स्टार्टअप्स की महत्ता को व्यापक रूप से स्वीकार किया है। इस दिशा में उल्लेखनीय कदम भी उठाए हैं। वर्ष 2016 में जहां देश में 442 स्टार्टअप्स थे, वहीं 2023 में इसकी संख्या बढ़कर बानवे हज़ार बानवे हज़ार छः सौ तिरासी तक पहुंच गई। इस मोर्चे पर मदद और प्रोत्साहन की गति के को कायम रखना भी उतना ही महत्वपूर्ण है ताकि यह परिदृश्य और समृद्ध हो सके। उम्मीद है कि एनआरएफ इस सिलसिले को आगे बढ़ाने में, में मील का पत्थर सिद्ध होगा। कुल मिलाकर नवाचार विज्ञान और प्रौद्योगिकी से ओतप्रोत देश का भविष्य इस परिवर्तनकारी यात्रा का शुभ संकेत है। देवराय प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद के प्रमुख हैं। सिन्हा परिषद में अपर सचिव अनुसंधान इनके द्वारा आर्टिकल लिखा गया है। ठीक है, ये राज्य बने विकास का इंजन। ये आप देखिए वित्त वर्ष 2023-24 की पहली तिमाही के लिए आरबीआई के आंकड़े स्पष्ट करते हैं कि कोविड महामारी के बाद केंद्र और राज्य के राजकोषीय घाटे और ऋण के क्षेत्र में महत्वपूर्ण सुधार हुआ है। आरबीआई की राज बात करें तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की बात हो रही है और इसकी स्थापना कब हुई थी? एक मई उन्नीस एक अप्रैल 1935 में और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में देखने को मिलेगा। राजकोषीय घाटा की बात करें तो एक वर्ष में उधार को छोड़कर कुल प्राप्तियों पर हो कुल व्यय की अधिकता के रूप में परिभाषित करते हैं इसमें। और राजकोषीय घाटे की स्थिति तब होती है जब सरकार का खर्च उसकी आय से अधिक हो जाता है। मैं इसलिए कह रहा हूं कि इकोनॉमी के ये शब्द जरूर आप लोग टर्म से याद रखा करिएगा। और आप देखते हैं कि केंद्र का राजकोषीय घाटा सकल घरेलू उत्पाद का पाँच दशमलव आप देखेंगे नौ प्रतिशत रह गया है। वहीं सभी राज्यों का राजकोषीय घाटा भी चार दशमलव एक प्रतिशत से घटकर तीन दशमलव चौबीस प्रतिशत रह गया। परंतु ये आंकड़े सभी राज्यों के लिए समान नहीं। वित्त वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में चार राज्य बिहार, गोवा, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश राजकोषीय घाटे के लक्ष्य को पाने में पिछड़ गए थे। वर्ष 2023-24 की पहली तिमाही में सात राज्य आंध्र प्रदेश, हरियाणा, केरल, पंजाब, राजस्थान, तमिलनाडु, बंगाल अपने लक्ष्य से पीछे हैं। इनमें उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, झारखंड को जोड़ दें तो ये दस राज्य कुल देश का पचास प्रतिशत से अधिक व्यय करते हैं। और आप देखते हैं कि इन राज्यों का ऋण वित्त आयोग द्वारा अनुशंसित ऋण अनुपात से आप देखिए वह भी अधिक है। यह किसी एक राज्य की समस्या नहीं है, बल्कि यह पूरे देश की समस्या है। आर्टिकल 280 को आप लोग पढ़ते हैं ना, वित्त आयोग की बात की गई है। और राज्यों के खर्च तो बढ़ते जा रहे हैं, परंतु उनके लिए वित्त पोषित करने की क्षमता वित्त वर्ष उन्नीस सौ पचपन छप्पन में उनहत्तर प्रतिशत से घटकर दो हज़ार उन्नीस बीस में अड़तीस प्रतिशत रह गई है। वित्तीय अनुशासन के बाद के बाद भी राज्यों की स्थिति में कोई विशेष सुधार नहीं हुआ, नहीं आया। राज्यों की बढ़ती उधारियाँ अर्थव्यवस्था पर न सिर्फ प्रतिकूल प्रभाव डाल रही हैं, बल्कि इसका प्रभाव उन राज्यों पर भी हो रहा है जो विकसित बनने की दिशा में अग्रसर है। राज्य का व्यय उनकी आय से आप देखते हैं अधिक होने के कारण भी अधिक ऋण की मांग करते हैं। ब्याज भुगतान, सब्सिडी, पेंशन, कर्ज माफी आदि गैर उत्पादक व्यय के बढ़ने से राज्य सरकारों पर आर्थिक दबाव बढ़ता जा रहा है। कोविड महामारी के बाद आप देखिए उत्पन्न होने वाली वैश्विक जोखिम और अनिश्चितताओं के कारण विभिन्न प्रकार के घाटे को कम करना भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए एक महत्वपूर्ण चुनौती बन गई है। और तेजी से बदलती वैश्विक आर्थिक गतिविधियों ने नीति निर्माताओं को यह सोचने पर विवश कर दिया है कि सब्सिडी एवं आप देखिए मुद्रास्फीति के साथ राजकोषीय संतुलन का प्रबंधन किस प्रकार किया जाए। इस संतुलन को साधने के लिए सरकार कर के दायरे में सुधार करने के बजाय कार्य कर की गहनता को बढ़ावा दे रही है और जो आप देखते हैं आने वाले समय के लिए मुश्किल पैदा मुश्किलें पैदा कर सकती है। इन दिनों भारतीय राज्यों के समक्ष दोहरी समस्या है, एक तरफ कम कर और कम राजस्व और बढ़ता घाटा, तो दूसरी तरफ दूसरी ओर विकास प्रक्रिया को तेज करने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर विकास पर अधिक व्यय करना पड़ता है। प्रत्येक राज्य की विशेषताएं भी इस असमानता को बढ़ा रही हैं। जनसंख्या, आर्थिक विकास, शहरीकरण, प्राकृतिक संसाधन, जलवायु, इंफ्रास्ट्रक्चर, नियामक वातावरण, श्रमिक सुधार, नेतृत्व क्षमता आदि में भिन्न भिन्न विभिन्नता के कारण राज्यों में आर्थिक आर्थिक सामाजिक सब असमानताएं तेजी से बढ़ रही हैं। आकर्षक इंफ्रास्ट्रक्चर एवं सुविधाओं के कारण महाराष्ट्र, गुजरात और कर्नाटक, तमिलनाडु निजी निवेश को आकर्षित कर समृद्ध राज्यों में बदल रहे हैं। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना आर्थिक शक्ति के केंद्र के रूप में तेजी से उभर रहे हैं। उत्तर प्रदेश दीर्घकालिक वाणिज्यिक संभावनाओं के रूप में तेजी से उभर रहा है, जबकि अन्य राज्य इस दौड़ में काफ़ी पीछे रहे हैं। और इन राज्यों के विभिन्न प्रकार की व्यय घाटे को पूरा करने के लिए केंद्र सरकार लंबे समय तक आप देखिए अनुदान और ब्याज मुक्त ऋण देने की स्थिति में नहीं है। ऐसी स्थिति में राज्यों के राज्यों के राजकोषीय एवं राजस्व घाटे के उचित प्रबंधन के लिए राजकोषीय पहल की आवश्यकता है। इस संदर्भ में भारत को अपने विकास मॉडल का पर पुनर्विचार करना होगा, जिसके जिससे प्रत्येक राज्य का देश का विकास में अहम योगदान हो सके। यदि वैश्विक परिदृश्य के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं तो हमें प्रत्येक राज्य को विकास के अवसर उपलब्ध करवाने होंगे। यह तभी संभव है जब बाहरी स्रोतों पर निर्भर रहने के लिए बजाय राज्यों को अधिक आर्थिक अधिकार मिले और इसके साथ साथ उन्हें अपने संसाधनों के दोहन से में अधिक सक्षम बनाना होगा। बड़े राज्यों के उन क्षेत्रों पर विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए जो विकास में अपना योगदान नहीं कर रहे हैं। स्थानीय जरूरतों के आधार पर आप देखिए बड़े राज्यों के पिछड़े क्षेत्रों को नए राज्यों के रूप में बनाना चाहिए, जाना चाहिए। छोटे राज्यों का निर्माण करते समय पहले से ही मौजूद संस्थानों को सशक्त करना होगा। नए राज्यों के विकास और दक्षता में बढ़ोतरी से लोकतांत्रिक शासन की व्यवस्था भी मजबूत होगी। प्रत्येक राज्य को कम से कम अर्थव्यवस्था, बुनियादी ढांचा, कृषि, शिक्षा, स्वास्थ्य, कानूनी व्यवस्था, शासन, समावेशी विकास, उद्यमिता, पर्यटन, पर्यावरण और स्वच्छता के पर विशेष ध्यान देना होगा। राज्यों की राजकोषीय स्थिरता स्थिरता के लिए सभी को मिलकर कार्य करना होगा। वित्त आयोग के आयोग के पुनर्मूल्यांकन की वह आवश्यकता है। उन विकल्पों पर भी विचार किया जाना चाहिए जिससे राज्यों को घाटे से बाहर निकालने में मदद मिल सके। विकसित बनने वाले राज्यों को वित्त आयोग की परिधि से बाहर किए जाने पर विचार किया जाना चाहिए जिससे वे स्वयं के राजस्व स्रोतों को बढ़ा सकें। आयोग को इस बात को ध्यान में रखना चाहिए कि वर्तमान कर्ज का बोझ भावी पीढ़ी पर कम से कम हो। आर्थिक विकास की वह मापदंड है जो प्रत्येक राज्य को उसकी समस्याओं से निजात दिला सकता है। राज्यों के पूंजीगत व्यय को अधिक करने के लिए नीतिगत उपायों पर सहमति बनानी होगी। इसके लिए आप देखिए केंद्र और राज्य सरकारों को अपने वैचारिक पक्षों से अलग हटकर देश के विकास के लिए एक स्पष्ट नीति पर कार्य करना होगा। लेखक हैं, अर्थशास्त्री हैं डॉक्टर सुरजीत सिंह, इनके द्वारा ये लेखक है। ये जुड़ाव, प्रत्येक व्यक्ति निरंतर आगे बढ़ना चाहता है, वह स्वयं को और अपने आने वाली पीढ़ी को अपने जीवन काल में शिखर पर देखना चाहता है। अच्छा है, पढ़ लिया करें, एक इंटरेस्टिंग कॉलम रहता है। ये आप देखिए नकारात्मक राजनीति, प्रधानमंत्री साहब जो कह रहे हैं उसी की बात हो रही है। सही नहीं है धोखाधड़ी। सरकारी नौकरी करना अधिकतर लोगों का सपना होता है। हिमाचल प्रदेश में कई लोग इस सपने को पूरा करने के लिए कड़ी मेहनत करते हैं। इसमें से कुछ लोग सफल हो जाते हैं तो कुछ लोग मेहनत तमाम प्रयासों के बावजूद सफल नहीं होते। उन्हें निराश होने की जरूरत नहीं है। आवश्यकता इस बात की है कि यह देखा जा, जाए कि कमी कहाँ रह गई। और एक बात आप लोग भी याद रखिए, देखिए हार नहीं होती है जब आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, असफल नहीं होते हैं। आप सीख लीजिए और आगे बढ़िए, क्योंकि आप जितना बड़ा काम करेंगे उतना ना पास होने की उम्मीद ज़्यादा दिखती है उसमें। तो ये आप लोगों के लिए नहीं है, सबके लिए है। असफलता की बड़ा युद्ध लड़ रहे हैं आप, तो आप समझ रहे हैं, अगर आप सोचिए कि जीत गए तो दुनिया बदल जाएगी आपकी पूरी। तो बड़े काम करना है तो मेहनत तो करनी पड़ेगी और रिस्क तो बिल्कुल लेना होगा। प्रभावी नियंत्रण से रोकेंगे सड़क हादसे। Federation of India chambers of commerce and industry FICCI द्वारा हवाई हाल में ही एक रिपोर्ट के अनुसार भारत में हर साल सड़क दुर्घटनाएं लगभग 15 लाख लोगों की जान ले लेती हैं। सड़क दुर्घटना में होने वाली मौ, कुल मौतों में से 11% मौतें भारत में होती हैं और दुनिया में सड़क दुर्घटनाओं में होने वाली मौतों और चोटों की संख्या में भी यही सब यही सबसे अधिक है। दुनिया भर में आप देखिए हर 24 सेकंड में कम से कम एक व्यक्ति की मौत यातायात दुर्घटना के कारण होती है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार एक अनुसार एक दशमलव तीन अरब से अधिक मौतें और पाँच करोड़ गंभीर लोगों के साथ सड़क दुर्घटनाएं मृत्यु का प्रमुख कारण है। और डब्ल्यू एच ओ की बात करें तो विश्व स्वास्थ्य संगठन की बात हो रही है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की। इसकी स्थापना सात अप्रैल उन्नीस सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस में हुई थी। जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा।
रिपोर्ट में सड़क दुर्घटनाओं को कम करने के लिए सड़क सुरक्षा प्रबंधन, सुरक्षित वाहन, सुरक्षित सड़क उपयोगकर्ता, दुर्घटना के बाद प्रतिक्रिया और सुरक्षित ड्राइविंग वातावरण जैसे पाँच सुझाव दिए गए। प्रभावी सड़क सुरक्षा प्रबंधन के लिए नियमित सुरक्षा ऑडिट और बुनियादी ढांचे में सुधार और यातायात कानूनों का सख्त कार्यान्वयन आवश्यक है। सड़क दुर्घटनाओं को कम करने के लिए सुरक्षित वाहनों के उपयोग को प्रोत्साहन करना भी महत्वपूर्ण है। Anti lock braking system, air bag और इलेक्ट्रॉनिक्स स्टेबिलिटी कंट्रोल जैसी उन्नत सुरक्षा सुविधाओं से लैस वाहनों को बढ़ावा देने से सड़क दुर्घटनाओं में कमी आ सकती है। दुर्घटनाओं को रोकने के लिए सड़क उपयोगकर्ताओं को सुरक्षित उपायों के बारे में शिक्षित करना आवश्यक है, जिससे ड्राइवर ड्राइवर पैदल यात्रियों और आप देखिए साइकिल चालकों के बीच जिम्मेदारी जिम्मेदार व्यवहार को बढ़ावा दिया जा सके। यातायात नियमों का पालन करना, सीट बेल्ट पहनना, वाहन चलाते समय ध्यान भटकने से बचना और अन्य सड़क उपयोगकर्ताओं के अधिकार का सम्मान करना अनिवार्य होना चाहिए। किसी दुर्घटना के बाद त्वरित से जान बचाई जा सकती है और दुर्घटनाओं के प्रभाव को कम किया जा सकता है। और लिहाजा आपातकालीन चिकित्सा सेवाओं में सुधार, कुशल दुर्घटना रिपोर्टिंग प्रणाली स्थापित करने और दुर्घटना पीड़ितों और उनके परिवारों को सहायता प्रदान करने पर ध्यान दिया जाना चाहिए। सुरक्षित ड्राइविंग वातावरण बनने पर सड़क डिजाइन, रखरखाव और यातायात प्रबंधन जैसे कारकों को हल करना सार्वजनिक परिवहन विकल्पों को बढ़ावा देता है और टिकाऊ शहरी नियोजन को प्रोत्साहित करना करता है। एक प्रभावी नियंत्रण प्रणाली लागू करके करके हम प्रभावी ढंग से सड़क दुर्घटनाओं को कम कर सकते हैं। ब्रासीलिया घोषणा पत्र के उद्देश्य को सार्थक कर सकते हैं और जिसके अनुसार 2030 तक वैश्विक सड़क यातायात मृत्यु और चोटों को आधा करने की बात हो रही। यहाँ भी आप देखिए छोटे छोटे कॉलम रहते हैं, देख सकते हैं आप लोग। मातृभाषा में खुलती उच्च शिक्षा की राह। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बीते दिनों नई दिल्ली में अखिल भारतीय शिक्षा समागम का उद्घाटन करते हुए कहा कि युवाओं को उनकी प्रतिभा के बजाय उनकी भाषा के आधार पर आंकना अनिवार्य है। पीएम की बात का महत्व इसलिए अधिक है क्योंकि देश के कई राज्यों ने भारतीय भाषाओं के सरकारी स्कूलों को सीधे अंग्रेजी माध्यम में परिवर्तित कर दिया है, जिससे संबंधित विद्यालय क्षेत्र के भारतीय भाषाओं के छात्रों के लिए संकट उत्पन्न कर रहा है। भारतीय भाषाओं को प्रोत्साहन का सरकारी प्रयास भी हो, हो रहा है। और आप लोग एक बात देखिए कि आप सभी जानते हैं कि अगर आपको हिंदी नहीं आती तो कोई बड़ी बात नहीं है, आपको शर्म नहीं करना पड़ेगा। इंग्लिश नहीं आती तो आपको नौकरी नहीं मिलेगी, आपको तवज्जो नहीं मिलेगी, आपको आप देखते हैं कि शर्म करना पड़ेगा। तो ये बड़ी विडंबना है। राय देने की साइड इफेक्ट, खरी खरी तंज कसा जाता है। सत्य के लिए खड़ा होता साक्ष्यों का शिखर, ये ज्ञानवापी की बात हो रही है। चुनावी बस में युवाओं का हा, हालचाल, ये आप देखिए रायपुर छत्तीसगढ़ में आप लोग देख लीजिए, यहाँ भी चुनाव है। आरबीआई के सामने महँगाई होगी बड़ी चुनौती, विशेषज्ञों का अनुमान कि आगामी बैठों बैठक में रेपो रेट को बरकरार रख सकती है एमपीसी। ये आप देखिए मौद्रिक समिति की बात हो रही है। ये रेपो रेट, रेपो रेट क्या है बताइए।
तो आप लोगों को बता दूं रेपो रेट का मतलब क्या होता है, वह दर जिस पर आप देखिए आरबीआई कॉमर्शियल बैंकों को पैसा उधार देता है ना, उसी को कहते हैं, ठीक है। शेयर, शेयरों के ज़्यादा मूल्यांकन से म्यूचुअल फंड एनएफओ घटे। एक सात सात कंपनियों का पूंजीकरण एक लाख करोड़ हो गया। देखिए म्यूचुअल फंड क्षेत्र में उतरेगा Punjab and Sind bank. Bharat EU FTA वार्ता पर अगली बैठक की सीमा हो गई। देखिए मुफ्त व्यापार समझौते की बात हो रही है, अगर ये हो जाता है तो आसानी होगी व्यापार में। जनधन योजना के लाभार्थियों में बिहार यूपी शीर्ष पर है। ये आप लोगों को जनधन योजना सुने, खाता खुलता है जनधन योजना, ये आप देखते हैं कि कब शुरू हुई थी, ये 2014 के मौके पर हुई थी। खाते आप देखते हैं जो अकाउंट खाता खुलवाता है ना, खुलता है ना, उसी की बात हो रही। सरकारी बैंकों को चौंतीस हजार सात सौ चौहत्तर करोड़ का लाभ हुआ है। और आप देखते हैं कि रिलायंस ने तीन वर्षों में सरकार को दिए पाँच लाख करोड़। सोचिए। यूक्रेन रूस संघर्ष का स्थायी समाधान तलाशना होगा, अजीत डोभाल साहब हमारे कह रहे हैं। रूसी सेना ने यूक्रेन पर दागी क्रूज और हाइपरसोनिक मिसाइल। ये आप लोग देखिए, यूक्रेन है, रूस है, ये हमारा प्यारा भारत है। इन दोनों के बीच आप देख रहे हैं कितना लंबा समय हो चुका है और दुनिया पर इसका प्रभाव पड़ रहा है। इमरान को अटक नहीं, अदियाला जेल में रखने का कोर्ट ने दिया आदेश। अब देखिए तोशा खाने केस में इनके भी हो गए। पॉप फ्रांसिस ने लेडी फातिमा की प्रतिमा पर प्रार्थना की है। परमाणु हमले की बरसी पर दी जिस श्रद्धांजलि। ये आप देखते हैं कि विश्व के पहले परमाणु बम हमले की अठहत्तरी वर्ष बरसी पर जापान के हिरोशिमा के पीस मेमोरियल पार्क में इस प्रार्थना करते लोग। द्वितीय विश्व युद्ध के अंत में आप देखिए अमेरिका ने 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा और उसके तीन दिन बाद नागासाकी पर परमाणु बम हमला किए थे। हिरोशिमा में आप देखिए एक लाख चालीस हजार और नागासाकी में आप देखिए चौहत्तर हजार लोगों की जान गई थी। ये आप देखिए बांग्लादेश ने भारत के चार मार्गों की अनुमति दी, चटगांव बंदरगाह अगरतला, मोंगला बंदरगाह अगरतला, चटगांव श्रीमंतपुर मोंगला और बंदरगाह श्रीमंतपुर और चार मार्ग। अब आप देखें ये क्रिकेट का क्षेत्र, खेल का क्षेत्र है। क्रिकेट हमारे देश में बहुत पसंद किया जाता है, ये आप सभी यही जानते हैं। सक्कारी गप के बीच होगा डीसी ओपन का फाइनल। मारिया सक्कारी ने तीन सेंट तक चले कड़े मैच में शीर्ष वरीयता प्राप्त जेसिका पेगुला को हराकर DC open DC open tennis tournament के फाइनल में प्रवेश किया है।
मंजूनाथ बने जीबी जीपीबीएल के सबसे महंगे खिलाड़ी ग्रांपी बैडमिंटन लीग के। दिल्ली एफसी ने हैदराबाद एफसी को बराबरी पर रोका। सित्सिपास ने जीता ग्रीक टेनिस स्टार स्टेप्स स्टेफनोस सित्सिपास ने अद्भुत वापसी करते हुए एलेक्स डी मेनोर को हराया और लॉस कैबोस में एटीपी 250 खिताब अपने नाम कर लिया है। प्रमोद भगत फाइनल में शीर्ष पैरा बैडमिंटन खिलाड़ी हैं प्रमोद भगत ने चार देशों के बीच चल रहे पैरा बैडमिंटन अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट के सिंगल्स में पुरुष डबल्स और मिक्स्ड डबल्स स्पर्धा में फाइनल में स्थान पक्का कर लिया है। मलेशिया को रौंद का भारत टॉप पर है, आप देखेंगे। एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी की बात हो रही है। जूड़े जूडो खिलाड़ी जसमीत सैनी डॉप टेस्ट में विफल रही। ऑस्ट्रेलिया ओपन में ट्रॉफी से चूके पैडाव। स्वीडन ने चार बार की चैंपियन अमेरिका को बाहर किया है। महिला विश्व कप की बात हो रही है। संयुक्त पांचवें स्थान पर ही जीव मिल्खा और अतिथि स्कॉटिश ओपन में संयुक्त पैंसठ पर बे स्थान पर रही। भोर से भैरवी तक महती रागमाला, चलिए ये भी देख लिया करिएगा। अब आप चांद देखिए पहुंचने वाला, चंद्रयान तीन के कैमरे से चंद्रमा की पहली तस्वीर आ चुकी है। यहाँ आप देखिए जनरल नॉलेज की जानकारी मिल जाती है, परीक्षा के पॉइंट भी से भी पॉइंट मिलते हैं। यहाँ अमेरिका में पहली बार इलेक्ट्रॉनिक्स कैलकुलेटर कैलकुलेटर का प्रदर्शन हुआ। अमेरिका की हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में 1944 में आज ही दुनिया के पहले कैलकुलेटर हार हार्वर्ड हार्वर्ड मार्क एक को प्रदर्शित किया गया था। इस कैलकुलेटर की लंबाई इक्यावन फीट, ऊंचाई आठ फीट, वजन पाँच टन था। इसे यूनिवर्सिटी के हार्वर्ड एच आइकन और अमेरिकी कंपनी आईबीएम से मिलकर बनाया था। शेक्सपियर के मैकबेथ नाटक की पहली बार किया गया था मंचन। लंदन के हैम्पटन कोर्ट पैलेस के ग्रेट हॉल में छः सोलह सौ छः में आज ही शेक्सपियर के मैकबेथ नाटक का पहली बार आप देखिए मंचन किया गया था। मैकबेथ शेक्सपियर के अत्यंत लोकप्रिय नाटकों में से एक है। इस पर आप देखिए बॉलीवुड सहित पूरी दुनिया में कई फिल्में बन चुकी हैं। भारत में हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं एम स्वामीनाथन। भारत के महान कृषि वैज्ञानिक एम एस स्वामीनाथन का जन्म 1925 में आज ही तमिलनाडु के कुंभकोणम में हुआ था। कृषि में उच्च शिक्षा हासिल कर भारतीय कृषि अनुसंधान से जुड़ गए। उन्नीस सौ छियासठ में मैक्सिको के बीजों का पंजाब के घरेलू किस्मों के साथ मिश्रित कर उच्च उत्पादकता वाले गेहूं के बीज विकसित कर भारत में हरित क्रांति की नींव रखी और इससे देश में अनाज उत्पादन को बढ़ावा मिला। और उन्नीस सौ उन्यासी में कृषि मंत्रालय के प्रधान सचिव बने और अन्न उत्पादक को भा, में भारत को आत्मनिर्भर बनाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। ये धरती पर सूर्य न्यूजीलैंड के नॉर्थ आइलैंड में माउंट, ये आप देखिए माउंट मौंगानुई समुद्र तट पर सूर्य का विशाल स्कल्पचर बनाया गया। बचपन की आघात बढ़ा सकती है गर्भाशय की जटिलताएं, मधुमेह, हार्ट ब्लड प्रेशर, अवसाद, अवसाद, कम वजन वाले बच्चों को जन्म देने का अधिक खतरा होता है।
चलिए देखा करिएगा, ये चलता रहता है। समय पूर्व प्रसव का इक्कीस इकतालीस तक अधिक होता है, इकतालीस परसेंट तक। सॉफ्ट ड्रिंक पैकेज्ड जूस के अधिक प्रयोग से किडनी स्टोन का खतरा है, ध्यान रखा करिएगा। सूर्य की सतह पर रविवार के तड़के हुए तेज विस्फोट आप लोग। और नैनीताल के पूर्व निदेशक बहाउद्दीन ने बताया कि विस्फोट विस्फोट भारतीय समय अनुसार तड़के सवा तीन से चार बजे, चार दस बजे तक हुए। इसमें निचली और निचली सौर ज्वाला ने पृथ्वी के वायुमंडल की शीर्ष आयनित कर दिया है। शीर्ष को प्रशांत महासागर के ऊपर शॉर्ट वेव रेडियो ब्लैकआउट को हो गया। हानिकारक बैक्टीरिया से अनियमित नींद का संबंध है। नींद के समय में मामूली अंतर भी आंत के माइक्रोबायोम को करता है प्रभावित। नियमित नींद पैटर्न से किया जा सकता है दुष्प्रभाव को कम। सिर से अखरोट फोड़ कर बना दिया विश्व रिकॉर्ड, देख लीजिए, नई दिल्ली के हैं ये। आप देखिए मूवियों से जुड़ी खबरें हैं, पढ़ना हो तो पढ़ सकते हैं आप लोग। और इस तरह से आप देखेंगे कि आज के न्यूज़पेपर की कहानी ख़त्म होती है। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। आपका कोई भी सवाल है, कोई भी सुझाव है मेरे लिए, आप लोग बता सकते हैं। मेरी शुभकामनाएं आप लोगों के साथ हैं। आप लोग हर हाल में मेहनत करते रहिए।